ये पेस्टिसाइड, ये जो सीड है, जो जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड है, पेस्टिसाइड है, हर्बिसाइड है, ये दवाएं बनाने वाली कंपनियां हैं, ये इंटरनेशनल बड़ा नेक्सस है। सरकारें भी इनके आगे मजबूर है, क्योंकि हम आज के जो वर्ल्ड ऑर्डर में जी रहे हैं ना, उस वर्ल्ड ऑर्डर में सरकारें आपको मना नहीं कर सकती उसके लिए, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय कुछ संधियां ऐसी होती है जिसमें अपने फ़ायदे भी, हित भी जुड़े होते हैं और कुछ थोड़े बहुत नुकसान भी होते हैं। तो सरकारें जनता को ये नहीं कह सकती कि आप आ, ये मत कीजिए। नमस्कार मित्रों, जय गौ माता, राम राम, कैसे है? और मित्रों, एक हमारे देश में अभी षड्यंत्र चल रहा है और एक अति उसको लेवल पे प्रमोट किया जा रहा है, और जो हमारी पढ़े लिखी एक पीढ़ी है उसका ब्रेन वॉश इस प्रकार से किया जा रहा है, उनके दिमाग में ये बात भरी जा रही है कि गायों पर अत्याचार होता है स्पेशली, इसलिए आप मिल्क प्रोडक्ट जो उपयोग करते हो, चाहे दूध दही जो भी है, उसको बंद करो, ताकि लोग गायें नहीं पालेंगे तो गायों पर अत्याचार नहीं होगा। और ऐसा veganism के नाम से, से प्रमोट किया जाता है। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि भाई veganism अगर ठीक है, आप आ, अपने मन से आपको लगता है कि भाई कोई जानवरों के प्रोडक्ट आपको इस्तेमाल नहीं करना है, तो आप उसको आ, यूज नहीं करना चाहते, तो आप ये करिए, आप जानवरों का मांस मत खाइए, उनके चमड़े के लेदर के प्रोडक्ट इस्तेमाल मत कीजिए, और जहाँ कहीं भी जो भी कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स है जिनमें जानवरों का इस्तेमाल होता है, जिनसे उसकी वजह से जानवरों को मारा जाता है, उनका वध किया जाता है, वो प्रोडक्ट आप इस्तेमाल करना बंद कीजिए। लेकिन कहीं न कहीं डेयरी प्रोडक्ट में भी क्या है कि क्रूरता होती है, ये बात भी सही है, लेकिन कम से कम हमें उन गोपालकों का, उन किसानों का सोचना चाहिए जो गाय को एक पारिवारिक सदस्य की तरह मानते हैं, वो परिवार का अंग मानते हैं, और जो एथिकल गोपालन करते हैं, यानी पारिवारिक गोपालन करते हैं, जो गायों पर अत्याचार नहीं करते हैं, उसका जो मिल्क प्रोडक्ट है उसको हमें कहीं ना कहीं प्रमोट करने की ज़रूरत होती है। क्योंकि आप ये सोचते हो कि आपके जो अगर कोई समस्या है और आप मिट्टी में सर गड़ा लोगे तो समस्या टल जाएगी, तो ऐसा है नहीं, समस्या तो आती रहेगी। लेकिन मुझे आपत्ति इस बात है, veganism को आप प्रमोट करिए, लेकिन उनका मेन टारगेट होता है शाकाहारी लोग। वो मांसाहारियों को नहीं कहते कि वो बकरे मारे जा रहे हैं, बकरियों का जो मटन है, पोल्ट्री प्रोडक्ट है, जो आ, मुर्गियों का मांस है, उसके बारे में कुछ नहीं बोलेंगे। जो पिग, जो सूअर का मांस है, या जो इनके कॉस्मेटिक बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो आ, उस पर वो अपने प्रोडक्ट में आप देखेंगे, अगर गूगल पे सर्च करेंगे तो बहुत सारी कॉस्मेटिक हम जाने अनजाने में यूज़ कर रहे हैं, बहुत सारी क्रीम्स है, कई प्रकार की जो चीज़ें हैं उसमें जानवरों की चर्बी का इस्तेमाल होता है। हालांकि वो कोड नाम में लिखी जाती है, उसको आप एक्स्ट्रा जाके सर्च कीजिए, कभी मैं वीडियो भी बनाऊंगा इस पर। तो इसमें क्या है, धड़ले पर जानवरों का जो कत्ल होता है उसका वो जानवरों की चर्बी या उसका मांस का या और जो उसके शरीर के जो अंग होते हैं उनका इस्तेमाल होता है, लेकिन उसका वो विरोध नहीं करते, क्योंकि कहीं ना कहीं उनका ये आ, मुझे ऐसा लगता है कि भाई उनके द्वारा ही ये फंडेड है विदेशी माध्यम से, क्योंकि इन कंपनियों को ऐसा लगता है कि भाई किसान जब गाय रखना ही छोड़ देगा, गौपालन ही छोड़ देगा, तो अल्टीमेटली वो हमें बड़ा मार्केट मिल जाएगा और अल्टीमेटली हम उसको काट के हम अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल, पैसे कमाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो इन जो अति जो vegan वाले हैं, जो veganism प्रमोट करने वाले, इनका टारगेट है गाय है। लेकिन इन लोगों के इसके तर्क के द्वारा हम ऐसा नहीं कह सकते कि वो बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं, लेकिन कुछ सच बातों की आड़ में वो बड़े झूठ को छुपा रहे हैं। वो कैसे छुपा रहे हैं? अब इनसे कोई सीधा सिंपल सवाल ये पूछे कि ठीक है, आप जानवरों के ऐसा कोई प्रोडक्ट इस्तेमाल नहीं करेंगे जिससे जानवरों को के ऊपर अत्याचार किया जाता हो या उनकी हत्या होती हो, तो ऐसा कोई भी प्रोडक्ट आपको लगता है कि भाई गोपालन में अत्याचार होता है, गायों को ज़बरदस्ती गर्भाधान करवाया जाता है, उनसे दूध ले लिया जाता है, बछड़ों बछड़ी को पिलाया नहीं जाता, ठीक है, मान लिया। लेकिन जो शाकाहारी प्रोडक्ट आप इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे आप कुछ भी खा रहे हैं, कोई सब्जी खा रहे हैं, चाहे दाल खा रहे हैं, क्या आपको लगता है कि वो मतलब पूरी तरह से शाकाहारी है? अगर मैं कहूँ तो आज की जो खेती के जितने भी प्रोडक्ट है, चाहे आपकी हरी सब्जी से लेके कुछ भी ले लो, उसमें बगैर पेस्टिसाइड के, बगैर हर्बिसाइड के कुछ भी आज खेतों में नहीं उगाया जाता किसान के द्वारा। और वो इसलिए उगाया जाता है कि ताकि जितने भी असंख्य जीव जंतु है, कीट है, जो भी है, उनको मारा जा सके और वो मरते हैं उसमें, और वो हजारों की संख्या में नहीं, लाखों और करोड़ों की संख्या में मरते। अगर नंबर के अगर नज़रिए से हम देखें तो जानवरों से भी ज़्यादा वो मारे जाते हैं, उनके ऊपर अत्याचार हो रहा है। तो क्या हम सब्जियां खाना छोड़ दें फिर? तो इसका उत्तर उनके पास नहीं है। वो इसके बारे में कुछ नहीं बोलेंगे कि भाई ठीक है, खेती से आप आप बिल्कुल वेजिटेरियन प्रोडक्ट ले रहे, वो दूध का आपको सब्स्टिट्यूट, दूध का आपको आ, दूसरा उपाय बता दे कि भाई सोया मिल्क ले लो, सोयाबीन से बना हुआ, या इससे चावल से मिल्क बना लो, ये बना लो। लेकिन मुझे ये लगता है कि जो नेचुरल मिल्क है, जो गाय का अपन आयुर्वेद में वर्णित है और अब हजारों सालों से अपन उपयोग कर रहा था, उसका सब्स्टिट्यूट कोई ये हो नहीं सकता। ठीक है, वो अपनी जगह खाद्य पदार्थ है, उनसे अलग पोषण मिलता है, लेकिन ये उसका सब्स्टिट्यूट नहीं हो सकता। तो कहने का मतलब ये है कि उस जब वो छोटे छोटे असंख्य जीवों की हत्याएं होती है वो पेस्टिसाइड के द्वारा, हर्बिसाइड के द्वारा, तो उस पर वो मौन है, उस पर वो नहीं बोलेंगे। क्यों? कि ये पेस्टिसाइड, ये जो सीड है, जो जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड है, पेस्टिसाइड है, हर्बिसाइड है, ये दवाएं बनाने वाली कंपनियां हैं, ये इंटरनेशनल बड़ा नेक्सस है। सरकारें भी इनके आगे मजबूर है, क्योंकि हम आज के जो वर्ल्ड ऑर्डर में जी रहे हैं ना, उस वर्ल्ड ऑर्डर में सरकारें आपको मना नहीं कर सकती उसके लिए, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय कुछ संधियां ऐसी होती है जिसमें अपने फ़ायदे भी, हित भी जुड़े होते हैं और कुछ थोड़े बहुत नुकसान भी होते हैं। तो सरकारें जनता को ये नहीं कह सकती कि आप आ, ये मत कीजिए, लेकिन हाँ, वो अपन जागरूक जनता ये ज़रूर कर सकते हैं कि उनका प्रोडक्ट का इस्तेमाल नहीं करें, ये हम कर सकते हैं। तो इसके बारे में ये मौन इसलिए है कि क्योंकि इनडायरेक्टली इन बड़ी कंपनीज के द्वारा, इन बड़े मल्टीनेशनल के द्वारा इन लोगों को फंड किया जाता है ताकि गोपालन खत्म हो, और गोपालन खत्म होगा तो नेचुरली आप वो बातें भूल जाइए कि आपके खेत में गो खाद या गौमूत्र से बना के कोई नेचुरल दवाइयों का छिड़काव करके आप अच्छा प्रोडक्ट, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट ले सके, तो इनडायरेक्टली वो उन लोगों का फ़ायदा कर रहे हैं। आप इस षड्यंत्र को समझो। तो इसके बारे में आपके क्या विचार है, ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और मित्रों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद मित्रों, जय गौ माता।